SIDDHI HINDI VIDYALAYA यूट्यूब चैनल के अंतर्गत आपका स्वागत है विद्यार्थी मित्रों। इसमें हम कक्षा नाइन्थ विषय सामाजिक विज्ञान, मैं जयदेव जानी, हम पाठ नंबर सतवा सत्तरवा जिसका नाम है प्राकृतिक वनस्पति, उसके बारे में चर्चा कर रहे थे। इसके अगले वीडियो के अंदर हमने वन उत्पादन और उनकी उपयोगिता के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। उसके अंदर हमने कुल दस ग्यारह मुद्दे देखे थे जो जंगलों की उपयोगिता के अंदर आते हैं। अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि आपकी स्क्रीन के ऊपर ये फोटोग्राफ्स कैसी है, तो ये फोटोग्राफ्स है मैनग्रोव जंगल की, ठीक है, जो देवदार का अरे सुंदरी वृक्ष है, ये सुंदरी वृक्ष की फोटोग्राफ्स है। इसलिए दिखाई गई है कि इसकी जड़ों को देखो, ये अंदर से कितनी फैली हुई दिखाई दे रही है। इसकी जड़ों के ऊपर देखोगे तो कितनी, जैसे कि बरगद का पेड़ की डहनियाँ नीचे झुकती है, उसी प्रकार इसकी जड़ें जमीन की ओर चारों ओर एक दूसरे के साथ जुड़ी दिखाई दे रही है कि एक पेड़ को। तो यह है सुंदरी वृक्ष की फोटोग्राफ्स, ठीक है। उसके पश्चात ये दूसरा भी है, ये भी सुंदरी वृक्ष है। इस प्रकार से सुंदरी वृक्ष दिखता है। और ये वाला जो विस्तार है इसको कहते हैं मैनग्रोव जंगल। इस प्रकार का होता है मैनग्रोव का जंगल की, जहाँ पर सिर्फ पेड़ ही पेड़ ही दिखाई देते हैं, पानी की एक नहर जैसा नदी दिखाई देती है। और ये नदी का डेल्टा प्रदेश भी कहलाता है कि इसी वृक्षों के कारण, क्योंकि इनकी जड़ें इतनी हैं कि भूमि का कुछ हिस्सा रोक के रखते हैं और बीच में दरारों की हिसाब से नदियाँ यहाँ से बहकर अलग-अलग डिवाइडेशन में होकर फिर समुद्र को मिलती है। तो इसे क्या कहते हैं, नदियों का डेल्टा प्रदेश भी कहा जाता है, दलदलीय क्षेत्र। अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जंगलों के पर्यावरणीय महत्व को देखते हैं कि जंगलों का पर्यावरणीय महत्व क्या है। इसके पहले जो जंगलों की उपयोगिता वाला प्रश्न है वो एग्जाम के अंदर तीन या चार मार्क्स के अंदर पूछा जाता है, तो उसके हिसाब से भी मुद्दे बोले वो लिखने हैं। ये वाला पोर्शन भी जंगलों का पर्यावरणीय महत्व दो मार्क्स में पूछे तो पाँच मुद्दे लिखने हैं, तीन मार्क्स में पूछे तो सात मुद्दे आप लोगों को लिखने हैं। जंगलों का पर्यावरणीय महत्व निम्नलिखित है। पहला, जंगल वृक्षा लाने में सहायक होते हैं। जंगल वृक्षा लाने, वर्षा, सॉरी, जंगल वर्षा लाने में सहायक होते हैं। दूसरा मुद्दा, वातावरण को विषम बनने से रोकते हैं। वातावरण को विषम बनने से रोकते हैं। तीसरा मुद्दा, गैस, प्राणदायी गैस ऑक्सीजन की पूर्ति करते हैं। चौथा मुद्दा, जंगल बाढ़ पर नियंत्रण करने में मदद करते हैं। पांचवा मुद्दा, कार्बन डाइऑक्साइड जैसी हानिकारक गैसों का शोषण करते हैं। ज़्यादा पेड़ पौधे होंगे तो क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड का प्रमाण कम रहेगा और ऑक्सीजन का ज़्यादा अधिक रहेगा प्रमाण। जंगल भूमि के कटाव को रोकता है, भूमि के कटाव को भी रोकता है। पानी या बाढ़ के अंदर अगर ज़्यादा पेड़ लगे होंगे तो ज़मीन की जो उपजाऊ जो मिट्टी होती है उसको बहने से रोकते हैं।
जंगल मरुस्थल को आगे बढ़ने से रोकते हैं। जंगल रेगिस्तानी विस्तार को भी आगे बढ़ने से रोकते हैं। वायु प्रदूषण को कम करने में जंगल उपयोगी है। जंगल प्राकृतिक सौंदर्य में वृद्धि करते हैं। अगर जंगल ही ना हो तो दुनिया को सोचो कैसी लगेगी, कोई भी हरा भरा ना हो, ब्लैक एंड वाइट लगेगी। ठीक है, जंगल है तो सुंदरता है, अलग अलग रंग रूप हम जंगलों की वजह से ही देख सकते हैं। बिना जंगलों के प्रकृति के सौंदर्य की कल्पना करना भी <clears throat> सही नहीं है, या तो हम कल्पना भी नहीं कर सकते। जंगल हवा को शुद्ध करते हैं। वन्यजीव सृष्टि को प्राकृतिक आश्रय स्थल है प्राणियों के लिए, ये अपना प्राकृतिक आश्रय स्थान है। जंगल साहसिक पर्यटन प्रवृत्तियों के लिए भी आदर्श स्थल है। साहसिक पर्यटन कहीं भी ऐसी, कई ऐसी जगह है भारत के अंदर या दूसरे देशों के अंदर भी, जंगलों के अंदर जहाँ अलग अलग तरह की पर्यटन प्रवृत्तियाँ भी की जाती है। उसके पश्चात राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्यों तथा जैव विविधता के संदर्भ में कुछ जंगलों को आरक्षित घोषित किया गया है। राष्ट्रीय उद्यानों और अभ्यारण्य और जैव विविधता के संदर्भ में कुछ जंगलों को भारत के अंदर भी आरक्षित किया गया कि भी उनकी सुरक्षा की जाती है। ये देश की एक अमूल्य धरोहर के रूप में इनका संचय किया जाता है। तो ये हो गया जंगलों का पर्यावरणीय महत्व। ये कुछ दस या ग्यारह मुद्दे हैं जंगलों के पर्यावरणीय महत्व के अंदर। इनको और जंगलों की उपयोगिता को तुम लोगों को किताब कॉपी के अंदर नोट डाउन करना है मुद्दे वाइज। ऊपर के ग्यारह और इसके भी ग्यारह या बारह समथिंग कुछ मुद्दे हो रहे हैं, तो इसको भी कॉपी के अंदर आप लोगों को लिखना है। <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं, दूसरा पोर्शन है जंगल संरक्षण। तो वनस्पति जीवन, प्राणी जीवन, मानव जीवन के आंतर संबंधों से पारिस्थितिक तंत्र का सृजन होता है। वनस्पति जीवन, प्राणी जीवन तथा वानस मानव जीवन के आंतर संबंधों से पारिस्थितिक तंत्र का किसी प्रकार से सृष्टि चलती, इन तीनों की आवश्यकता है सृष्टि को चलाने के लिए, प्राणियों की भी, मानवों की भी और वनस्पतियों की। परंतु मानव की पर्यावरण विरोधी प्रवृत्तियों, मानसिकता तथा स्वार्थ वृत्ति के कारण पारिस्थितिक तंत्र में व्यवधान पड़ा है। मानव की जो पर्यावरण विरोधी प्रवृत्तियाँ, अधिक चाह, बराबर, मेरा घर अच्छा हो, बड़ा सा घर हो, राजमहल जैसा घर हो, तो उस घर को बनाने के लिए आसपास के पेड़ पौधों को या जंगल विस्तार को काट कर उस जमीन को पूरा खुला करके फिर वहाँ पर अपने घर बनाते हैं, कहीं पर उद्योग बनाते हैं। तो ये सब अपनी स्वार्थ वृत्तियों के कारण और अपनी मानसिकता के कारण उन्होंने जंगलों के और जो पृथ्वी का जो ये पारस्परिक स्थितिक तंत्र है उसमें भी व्यवधान पड़ा है। जंगलों के विनाश के लिए मानव की जमीन पाने की भूख सर्वाधिक जिम्मेदार है। जंगलों के विनाश के लिए मानव की जमीन पाने की भूख सर्वाधिक जिम्मेदार है। जंगलों का विनाश हुआ है उसका मुख्य कारण है जम, मानव की जमीन के लिए अधिक लालचा।
इसके अलावा जनसंख्या वृद्धि, उद्योगों की आवासीय क्षेत्रों में दूर ले जाने की नीति, शहरीकरण, बहुउद्देशीय योजनाएँ, सड़क निर्माण कार्य, इमारतें तथा ईंधन की लकड़ी पाने, खेती, दावानल आदि कारणों से जंगलों का नाश हो रहा है। जनसंख्या में वृद्धि, इसलिए अधिक लोगों को रहने के लिए अधिक उद्योगों को भी बनाना पड़ेगा ताकि अधिक लोगों को रोजगार मिल सके। इसके अलावा शहरीकरण बढ़ता जा रहा है, बड़ी बड़ी हाई राइज इमारतें बनाई जाती है। बहुउद्देशीय योजनाएँ, ठीक है, लोगों तक पानी पहुँच सके इसलिए नदियों पर बड़े बड़े बाँध बनाए जाते हैं और उसके लिए जंगलों को काटना पड़ता है और उस बड़े बड़े बांधों के द्वारा लोगों तक बिजली की सुविधा, पानी की सुविधा भी प्रोवाइड की जाती है। सड़क निर्माण कार्य, अच्छे सड़क, अच्छे रास्ते एक दूसरे देश, राज्य, स्टेट को जोड़ने के लिए। इमारतें तथा ईंधन की लकड़ी पाने और खेती और कभी कभार जंगलों के अंदर दावानल भी लगते हैं। इन आदि कारणों की वजह से जंगलों का नाश हो रहा है। जंगलों के विनाश के कारण पर्यावरण का संतुलन बिगड़ा है और जंगलों के विनाश के कारण भी पर्यावरण का संतुलन बिगड़ गया है। ऋतु अनिश्चित हो गई है, मौसम के अंदर कुछ फिक्स नहीं है कि कब कौन सा मौसम चल जाए। जंगलों का विनाश होने से पर्यावरण बहुत विपरीत प्रभाव पड़ा है, जिससे वर्षा की मात्रा का घटना, अकाल, ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक ताप में वृद्धि, ग्रीन हाउस प्रभाव, रण वृद्धि तथा वन्य जीवों का निराश्रित होना इत्यादि है। और जंगलों के विनाश के कारण काफ़ी सारा नुकसान भी हुआ है, जिसकी वजह से वर्षा की मात्रा कम हो गई है, अकाल पड़ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग यानी कि वैश्विक ताप, गर्मी के अंदर वृद्धि हो रही है, रण के अंदर रेगिस्तान बढ़ रहा है, वन्य जीव की प्रजातियाँ भी लुप्त हो रही है क्योंकि उनको निराश्रित होना पड़ रहा है और उसकी वजह से रास्तों के अंदर भटकना शुरू करते हैं और उनकी मृत्यु होती है। 1952 की राष्ट्रीय नीति के अनुसार 33 प्रतिशत भौगोलिक विस्तार वनाच्छादित होना चाहिए। उन्नीस सौ बावन की रणनीति के अनुसार कितना 33 प्रतिशत विस्तार वनाच्छादित होना चाहिए, जिसमें से भारत के लगभग 23 प्रतिशत क्षेत्र में जंगल है, जबकि गुजरात में जंगलों का अनुपात लगभग 10 प्रतिशत है, जिसकी वजह से 33 में से भी हमारे पास 10 प्रतिशत कम है भारत के अंदर। और उसमें गुजरात में तो इसका भी अनुपात बहुत कम है कि गुजरात में सिर्फ 10 प्रतिशत ही जंगल आए हुए हैं। इस तरह जंगलों का विनाश रोकना जरूरी है, इसके लिए वन संरक्षण तथा वन संवर्धन करना चाहिए और इसके लिए जंगलों का विनाश करना रोकिए अनिवार्य है। इसलिए पर्यावरण दिन मनाया जाता है और कई सारी योजनाओं के द्वारा लोगों से भी निवेदन किया जाता है। एक बाल एक पेड़ जैसी योजना के द्वारा पेड़ बचाओ, वृक्ष बचाओ, वर्षा लाओ अभियान, लोगों से अपने जन्मदिन पर एक वृक्ष अवश्य लगाएँ ऐसा अनुरोध किया जा रहा है। और हर एक व्यक्ति को अपनी लाइफ के अंदर कम से कम एक पेड़ लगाना चाहिए। तो ऐसी कई सारी योजनाओं के द्वारा और कई सारे प्रोग्रामों के द्वारा लोगों के अंदर वन संरक्षण के लिए जागरूकता लाई जा रही है ताकि जंगलों का संरक्षण हो सके और हम लोग अच्छी ज़िंदगी जी सकें।
इतना अवश्य जानिए, गुजरात में IUCN International Union for Conservation of Nature Red Data Book में प्लाश, गूगल, नीलसोटी, शीशम, इमली, हरे आदि जैसी वनस्पतियों को भयजनक प्रजातियों की कक्षा में रखा गया है। ये सारी वनस्पति ऐसी है जिनकी जो प्रजातियाँ वो धीरे धीरे नष्ट होने की कगार पर है और ऐसा लग रहा है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो आने वाले समय के अंदर ये सारी वनस्पतियों की प्रजातियाँ शायद हमें फोटोग्राफ्स में या फिर कहीं पर भी देखने को ना मिले। इसलिए आप लोगों से भी मेरा अनुरोध है, आने वाले भारत का भविष्य भी आप लोग हो और अभी से अगर हम लोग सोचना शुरू करेंगे तो आने वाले समय के अंदर वन संरक्षण अवश्य होगा और हमारी लाइफ अच्छी तरह से जी सकेंगे और हमारे आने वाले पीढ़ियों को भी हम बताएँगे कि भाई जंगल थे, ऐसी वनस्पतियाँ थी, वरना उनको हमें सिर्फ फोटोग्राफ्स में या फिर कहानियों के तौर पर दिखाना पड़ेगा। इसलिए सभी विद्यार्थियों से मेरा भी अनुरोध है कि जितना हो सके उतना पेड़ पौधे लगाएँ और जंगलों का संरक्षण करें और इस देश के और दुनिया के अंदर अपना थोड़ा सा योगदान दे। आशा रखता हूँ इस वीडियो के अंदर सबको समझ में आया होगा। वीडियो को समझने के लिए और सुनने के लिए धन्यवाद।